So hello and welcome back to this video. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं mahindra BS6 के नॉक्स सेंसर के बारे में। mahindra BS6 में दो नॉक्स सेंसर आते हैं, एक होता है अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर और दूसरा होता है डाउनस्ट्रीम नॉक्स सेंसर। आज हम अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यह गाड़ी mahindra की BS6 है। यह गाड़ी में अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर का कोड आ रहा है। कोड नंबर है P2206, जिसका मीनिंग है upstream NOx sensor open circuit. अब जल्दी फटाफट से स्कैन करते हैं। जैसा कि स्कैन करने पर हमें कोड मिला है P2206। पर हम पहले इसका लाइव डाटा देखेंगे। लाइव डाटा में अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर का लाइव डाटा बिल्कुल सही दिखा रहा है। बंद गाड़ी में इसका मास शून्य होना चाहिए और चालू गाड़ी में यानी आइडल कंडीशन में इसका मास लगभग 30 के आसपास होना चाहिए। और जैसे ही हम रेस करेंगे इसका मास बढ़ेगा और जैसे ही हम रेस छोड़ेंगे तो शून्य होकर वापस से आइडल कंडीशन में हो जाएगा। हमें लाइव डाटा तो कंप्लीट दिखा रहा है, लेकिन इसका कोड आ रहा है, यानी कोई ना कोई तो प्रॉब्लम है। अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर साइलेंसर के ऊपर लगा हुआ होता है और डाउनस्ट्रीम नॉक्स सेंसर साइलेंसर के नीचे लगा हुआ होता है। दोनों ही सेंटर की लोकेशन अलग अलग है। अपस्ट्रीम वाला ऊपर और डाउनस्ट्रीम वाला नीचे लगा हुआ होता है। अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम नॉक्स सेंसर गाड़ी में से निकलने वाले प्रदूषण यानी धुआं का मास वैल्यू ECM तक पहुंचाता है। Upstream NOx sensor open circuit यह कोर्ट में या तो सेंसर में फॉल्ट होता है या तो wiring में फॉल्ट होता है। तो हम पहले wiring चेक करेंगे। wiring चेक करने के लिए आपके पास प्रॉपर डायग्राम होना चाहिए। अगर आपके पास डायग्राम नहीं है तो मल्टीमीटर के थ्रू भी आप चेक कर सकते हैं। मैंने इसके लिए अलग से वीडियो बनाकर रखा है, वीडियो कॉलिंग डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। wiring डायग्राम के बिना आप मल्टीमीटर के थ्रू भी चेक कर सकते हैं बिल्कुल इजीली। मल्टीमीटर के थ्रू चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर की एक पिन जो कि ग्राउंड की है उसे अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर के सॉकेट में, इसमें दो पिनें होती है जो कि ग्राउंड की होती है, उसमें लगाना है। और मल्टीमीटर का दूसरा वायर अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर के सॉकेट की पिन में लगानी होगी जो कि पॉजिटिव की है, जिसमें 24 वोल्ट आते हैं। अब मल्टीमीटर की एक पिन जो कि ग्राउंड की है उसे अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर के सॉकेट के ग्राउंड वाली पिन में लगाकर रखना है। और मल्टीमीटर की दूसरी पिन जो कि पॉजिटिव की है उसे कैन हाई के वायर में देनी होगी। जैसे ही आप कन्हाई में वायर लगाओगे आपको 2.5 या 2.6 वोल्टेज मिल सकते हैं। यह वोल्टेज ऊपर नीचे हो सकता है। और आप जैसे ही कैन लो में लगाओगे तो आपको वोल्टेज 2.4 या 2.5 वोल्टेज मिल सकते हैं। हमने अब wiring चेक कर ली है। wiring में प्रॉपर वोल्टेज भी आ रहे हैं, यानी wiring हमारी कंप्लीट है। आप डायग्राम के through short open round check करके प्रॉपर wiring चेक कर सकते हो, पर हमने यह wiring प्रॉपर चेक कर ली है। यह गाड़ी में wiring का फोल्ड नहीं है, क्योंकि इसमें लाइव डाटा भी कंप्लीट दिखा रहा था, तो wiring का फॉल्ट नहीं हो सकता। हो सकता है गाड़ी चलने पर नॉक्स सेंसर काम करना छोड़ देता हूँ, इसलिए हम नॉक्स सेंसर चेंज करके देखेंगे। तो चलिए फटाफट से जूना नॉक्स सेंसर खोलते हैं और नया फिटिंग करते हैं।
आप वीडियो में देख सकते हैं यह सेंसर जुड़ना है और यह सेंसर बिल्कुल नया है। दोनों ही सेंसर पर पार्ट नंबर लिखे हुए हैं, आपको पार्ट नंबर देखकर लगाना है। पार्ट नंबर सिम होनी चाहिए। सेंसर फिटिंग करना बिल्कुल इजी है। सबसे पहले आपको सेंसर का सॉकेट निकालना है और सेंसर के 10 नंबर के बोल्ट खोलने हैं। खोलने के बाद सेंसर पर नेट लगी होती है जो कि 22 नंबर की होती है। इसमें 22 का फिक्स पाना लगेगा। आप बिल्कुल इसीलिए 22 के 6 पाने से खोल सकते हो।
લેતા નહીં કાંઈ
अब मैं फटाफट से नॉक्स सेंसर को फिटिंग कर देता
એ હાચવવું મટે. ના ના છે. કંપની tata ની હતી.
हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं सेंसर को हमने प्रॉपर फिटिंग कर दिया है। अब इसकी टेस्टिंग की बारी आती है। जैसा कि हमने लैपटॉप से स्कैन करा तो हमें कोई भी कोड देखने को नहीं मिल रहा। अब हम लाइव डाटा में चलते हैं। लाइव डाटा में जाने के बाद अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर की मास वैल्यू देखेंगे। तुझे जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं इसकी मास वैल्यू बिल्कुल सही दिखा रही है, यानी हमारी गाड़ी ओके है। अब हमें इसका एडब्लू का प्रेशर देखना है। इसका प्रेशर 9 बार तक होता है, तो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। वीडियो थोड़ा मैं स्किप कर रहा हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे इसका एडब्लू प्रेशर 9 बार तक आ गया है, यानी हमारी गाड़ी में एडब्लू का प्रेशर बरोबर मेंटेन हो रहा है। आपको इस वीडियो के थ्रू mahindra BS6 में अपस्ट्रीम नॉक्स सेंसर के बारे में फुल डिटेल में पता चल गया है। ऐसे ही आप सेंसर रिप्लेस कर सकते हो और सेंसर की wiring चेक कर सकते हो। अगर आपको mahindra, AshokLeyland, Bharatbenz और छोटी मोटी सभी गाड़ियों की सॉफ्टवेयर, पीडीएफ फाइल्स जैसी अमेजिंग चीज़ें चाहिए तो आप टीटी स्टोर पर से ले सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए T.T STUDIO को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।